हेलो फ्रेंड्स, ज़्यादातर लोग कब्ज से परेशान रहते हैं। कब्ज़ की समस्या कई कारणों से होती है, जैसे कम पानी पीना, भोजन में फाइबर युक्त चीज़ों को शामिल न करना, अधिक तेल-मसालेदार जंक फूड खाना खाने से भी कब्ज़ होता है। कब्ज़ के कारण मल त्याग करने में काफ़ी परेशानी होती है। कई बार पेट में ऐंठन, भारीपन जैसी अनुभूति भी होती है। कब्ज़ कभी-कभी तब होता है जब अपशिष्ट पदार्थ आपके पाचन तंत्र के माध्यम से बहुत धीमी गति से चलते हैं। इससे ये अपशिष्ट पदार्थ सख्त और शुष्क हो जाते हैं, जिससे मल त्याग करने में परेशानी होती है। अगर पेट कई दिनों तक साफ नहीं रहता तो यह पेट, त्वचा आदि से जुड़ी समस्याओं को जन्म देता है। स्वस्थ खान-पान से ही आप कब्ज से छुटकारा पा सकते हैं। यहाँ इस वीडियो में आपको कुछ ऐसे हेल्थी जूस के बारे में बता रहे हैं, जिसे नियमित रूप से पीने से कब्ज से छुटकारा मिल सकता है। कब्ज का खतरा। कभी-कभी कब्ज होना सामान्य है, लेकिन अगर पेट लगातार साफ न हो और कब्ज की समस्या दो-तीन हफ्तों तक बनी रहे तो इससे और भी कई समस्याएं हो सकती है। सेब का रस पीने से कब्ज दूर होता है। सेब के रस में रेचक प्रभाव होता है, जो बच्चों में कब्ज की समस्या को दूर करता है। इसमें मौजूद उच्च फ्रुक्टोज, ग्लूकोज और सॉर्बिटोल सामग्री कब्ज से राहत दिलाती है। हालांकि ज़्यादा सेब का जूस पीने से बचना चाहिए। नाशपाती का जूस पीने से कब्ज से छुटकारा। कब्ज से छुटकारा पाने के लिए आप नाशपाती का जूस भी पी सकते हैं। इसमें सेब के रस से चार गुना अधिक सॉर्बिटोल होता है। जिन बच्चों को कब्ज की शिकायत रहती है, उन्हें भी इस फल से बना जूस पीने की सलाह दी जाती है। नाशपाती के जूस का स्वाद बच्चों से लेकर बड़ों तक को ज़रूर पसंद आएगा। नींबू का रस कब्ज में करता है चमत्कार। अगर आप कब्ज से तुरंत छुटकारा पाना चाहते हैं तो नींबू का रस पिए। एक गिलास गुनगुने पानी में आधा नींबू का रस मिलाकर सेवन करें। इसके साथ ही रात को सोने से पहले एक गिलास गर्म दूध या कोई भी तरल पर तरल पीने से कब्ज की समस्या दूर हो सकती है। जब तक कब्ज की समस्या पूरी तरह से ठीक नहीं हो जाती, तब तक आपको जितना हो सके कार्बोनेटेड ड्रिंक से दूर रहना चाहिए। Thanks for watching. Please like, share and subscribe.